तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि आखिरकार संदर्भ, प्रसंग एवं व्याख्या और विशेष जो होता है या फिर इसके बाद में जो भाव साम्य उसके नीचे लिखा होता है किसी कविता की व्याख्या करते समय, वह क्या होते हैं और उसको कैसे लिखा जाता है। तो उस मुद्दे पर आज की वीडियो में चर्चा करेंगे। B A first year, second year and third year या फिर एम ए या फिर किसी भी ऐसी या फिर बोर्ड की परीक्षा में हो आप, किसी भी परीक्षा से संबंध रखते हो, अगर आपको hindi sahitya में जो है प्रसंग और संदर्भ या इसी प्रकार से व्याख्या या विशेष या भाव साम्य लिखने में कठिनाई हो रही है, कठिनाई का अनुभव आप करते हैं लिखने में, तो इस वीडियो को देखने के तदुपरांत आप जो है इस प्रकार के जो है समस्याओं से निदान पा सकेंगे। आज के वीडियो में हम ओवरऑल चर्चा करेंगे केवल और केवल किसके बारे में। तीन चार टॉपिक होंगे आपके। पहला मुद्दा जो आपका होगा, पहला मुद्दा जो होगा आपका वह होगा कि आखिरकार संदर्भ किसे कहते हैं, तो हम जानेंगे संदर्भ क्या होता है। दूसरा मुद्दा हम जानेंगे कि आखिरकार जो प्रसंग होता है वह क्या होता है और क्यों प्रसंग लिखा जाता है। तीसरा मुद्दा हम जानेंगे कि आखिरकार जो व्याख्या होती है, व्याख्या का मतलब क्या होता है, इसको समझेंगे। और चौथा मुद्दा जो होगा उसके बारे में हम समझेंगे विशेष क्या होता है। सॉरी, हम समझेंगे किसके बारे में, तो विशेष के बारे में हम समझेंगे विशेष क्या होता है। और जो पांचवा मुद्दा होगा इसी विशेष के अंतर्गत वह होता है भाव साम्य, तो ये क्या होता है। इन सभी मुद्दों के बारे में आज की वीडियो में हमको जानना है, तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा, बिल्कुल मज़ा आने वाला है। चाहे किसी भी ईयर में हो, अगर आपने hindi sahitya ले रखा है तो इन पांच मुद्दों को आपको समझना ज़रूरी है अगर आपकी परीक्षा लिखित में हो रही है, और चाहे मेरे प्यारे दोस्तों लिखित में हो या ऑब्जेक्टिव में हो, किसी भी तरह से आपकी परीक्षा संपन्न करवाई जाती है तो यह सारे फैक्टर्स आपको जानने अति अनिवार्य हो जाते हैं, अति आवश्यक होते हैं। बात करें संदर्भ की, संदर्भ मतलब होता है संदर्भ मतलब कि कहाँ से लिया गया है कोई चीज़, जो कोई चीज़ ली गई है आखिरकार वह किस पुस्तक से ली गई है और कौन से कवि के द्वारा वह पुस्तक लिखी गई है। तो संदर्भ में मेन भूत मूलभूत चीज़ें ये होती हैं। मान लेते मातृभूमि कविता है और मातृभूमि कविता जो है आपके पाठ्यक्रम में है और उसका एक भाग जो है आपके चीज़ों मतलब कि आपके जो है पेपर में आ चुका है, मातृभूमि का एक छंद आ गया, कोई छंद मान लेते हैं, या फिर भिक्षुक आ गया मान लेते हैं, वह आता दो टूक कलेजे का करता पछताता पथ पर, पेट पीठ दोनों मिलकर चल रहा है, एक लकुटिया टेक मुट्ठी भरदाने को भूख मिटाने को मुँह फटी पुरानी झोली का फैलाता, कुछ भी पूछा जा सकता है। तो आपसे पूछा जाएगा मान लेते हैं संदर्भ। संदर्भ दो तरीके से होते हैं, एक होता है गद्य और एक होता है पद्य। तो गद्य की हम बात करेंगे तो संदर्भ थोड़ा अलग होगा और पद्य की बात करेंगे तो उसमें भी थोड़ा अलग होगा। अब गद्य में कैसा संदर्भ होता है, चूंकि जब गद्य रचनाएं हम लिखते हैं, मान लेते हैं मित्रता, मित्रता टॉपिक है आपका, मित्रता से कोई पूछ लिया गया, या गोदान से आ गया <coughs> मुंशी प्रेमचंद का है, मित्रता आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी की है, या इसी प्रकार से किसी से पूछ लिया गया, रंगमंच से मतलब कि रंगभूमि से पूछ लिया गया, या प्रसाद के नाटकों में इसके स्कंदगुप्त से पूछ लिया गया, और इसी प्रकार से मतलब जो है समुद्रगुप्त से पूछ लिया, किसी के बारे में पूछ लिया गया आपसे। अगर किसी भी मुद्दे से आपसे प्रश्न पूछा जाता है तो सीधे सीधे आप क्या लिखेंगे, जब गद्य में आएगा तो गद्यांश लिखेंगे। क्या लिखेंगे, प्रस्तुत गद्यांश। प्रस्तुत मतलब दिया गया, ओके, तो प्रस्तुत मतलब क्या होता है, दिया गया, और गद्य मतलब गद्य में लिखेंगे, चूँकि गद्य के द्वारा लिया गया मतलब कि जो आपके लिखित वाले होते हैं, गद्य समझते हैं ना क्या होती है, जैसे कहानी हो गया, आपका जो है नाटक हो गया, एकांकी हो गई, इसी प्रकार से रिपोर्ताज हो गया, डायरी हो गया, दैनंदिनी हो गई, इसी प्रकार से जो है भेंट वार्ता मतलब साक्षात्कार इत्यादि, या फिर यात्रा वृत्तांत हो गया, ये सारे के सारे मुद्दे आपके गद्य होते हैं। और जब यहाँ से कोई पंक्तियाँ मतलब कि कोई भी आपको दी जाती है, कोई भी चीज़ें दी जाती है व्याख्या करने के लिए, तो आपको गद्यांश में चूँकि गद्य से दिया गया इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, गद्यांश कहते हैं। जब गद्य और अंश को मिलाते हैं तो हम बनता है आपका क्या, गद्यांश। तो समझ में आई बातें। तो यहाँ पर लिखना है आपको प्रस्तुत गद्यांश और यहाँ पर लिखना है क्या, पद्यांश। क्या लिखना है यहाँ पर, पद्यांश। अगर आपको पद्यांश ना उचित बैठ रहा हो तो यहाँ पर आप पंक्तियाँ भी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, पंक्तियाँ भी लिख सकते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर आप पंक्तियाँ लिख सकते हैं बड़े ही आसानी से, यह भी मान्य होगी। पंक्तियाँ लिख सकते हैं। उसके बाद में आप जैसे मान लेते हैं दोहा, अगर आपका मान लेते हैं बिहारी के ससई से कोई चीज़ आया तो उसमें बिहारी ससई में दोहे हैं, या इसी प्रकार से आपके जो है किसी भी से पूछा गया तो आप जो है अगर छंद निर्धारण कर लेते तो आप दोहा लिख दीजिए कि हाँ प्रस्तुत दोहा या प्रस्तुत दोहे हमारे पाठ्य पुस्तक इससे लिए गए हैं। अगर आपको पता है चौपाइयाँ तो चौपाई लिख दीजिएगा कि कहाँ से लिखे। वैसे चौपाई के साथ दोहा ये होते हैं, तो ये कहीं ना कहीं पे अगर आपको ज़्यादा डीपली नॉलेज है तो आप इस प्रकार से लिख सकते हैं। या और अगर आप मान लेते हैं बरवै छंद है तो बरवै आप लिख सकते हैं, प्रस्तुत बरवै जो है रहीम दास के यहाँ से लिया गया, चूँकि रहीम दास जो है वो बरवै के जनक माने जाते हैं। तो कहीं ना कहीं पे अगर आपको ज़्यादा डीप में जाना है तो ऐसे आप लिखेंगे, उसके छंद के बारे में बता देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप प्रस्तुत पंक्तियाँ, प्रस्तुत दोहा, प्रस्तुत बरवै, प्रस्तुत जो है आपका सवैया, प्रस्तुत घनाक्षरी, प्रस्तुत इसी प्रकार से और भी जो छंद है उसके बारे में आप बता सकते हैं। तो यहाँ पर आप प्रस्तुत करके यही और प्रस्तुत करके गद्यांश में ये बता सकते हैं। मान लेते हैं मित्रता से दिया गया, फिर मान लेते हैं गबन से दिया गया, गोदान से दिया गया, तो प्रस्तुत जो है गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक, जो भी आपके पाठ्य पुस्तक का नाम है, अगर पाठ्य पुस्तक नहीं है तो सीधे आप क्या करेंगे, अगर पाठ्य पुस्तक नहीं है तो हमारे पाठ्यक्रम में संकलित मुंशी प्रेमचंद द्वारा रचित जो है नाटक जो है उसका नाम है क्या, नाटक या नाटक बोल रहे हैं हम, जो उपन्यास, क्या मुंशी प्रेमचंद द्वारा रचित उपन्यास जिसका नाम क्या है मेरे प्यारे दोस्तों, तो उस उपन्यास का नाम है गोदान, उसके जो है उसके द्वारा उद्धृत है। तो आप ऐसे बता देंगे, बड़े ही आसानी से आपका क्लियर हो जाएगा। तो या सीधे सीधे आप प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक क्या लिखेंगे, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक। अब आपके पाठ्य पुस्तक मान लेते हैं आपकी हिंदी की पुस्तक है, या फिर बहुत सारी पुस्तकों का जो नाम होता है तो उस पुस्तक का अगर नाम आपको पता है तो नाम मेंशन कर दीजिए। अगर पुस्तक का नाम भी नहीं पता तो आप सीधे सीधे लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश या प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य मतलब कि हमारे पाठ्यक्रम में संकलित, हमारे पाठ्यक्रम में संकलित कविवर या फिर जो है या बड़े साहित्यकार या प्राचीन मतलब कि प्रमुख साहित्यकार या साहित्य में अपना विशेष योगदान देने वाले या फिर जो कवि के बारे में महानता, उस महानता को आप डिनोट करके आसानी से लिख देंगे। और क्या लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक मान लेते हैं मित्रता से है, तो प्रस्तुत जो है गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक जो हमारी मतलब हमारी पाठ्य पुस्तक नहीं बोलेंगे, क्योंकि यहाँ पर मैं बता रहा हूँ आपको कि पाठ्य पुस्तक आपको नहीं बोलना। अगर पाठ्य पुस्तक के बारे में नहीं पता आपको क्या पाठ्य पुस्तक है, कुछ नहीं जानते, तो आप लिखेंगे प्रस्तुत जो है गद्यांश आ, हमारे पाठ्यक्रम में संकलित जो है कविवर एवं उसके बाद में कवि और नहीं बोलेंगे, प्रमुख आलोचक या प्रसिद्ध आलोचक, hindi sahitya के एक प्रकार से अद्वैत आलोचक या प्रसिद्ध जो है कहानीकार आचार्य रामचंद्र शुक्ला के द्वारा रचित मित्रता नामक पाठ से लिया गया है या मित्रता नामक निबंध से उद्धृत है, ऐसे आप लिख देंगे। ओके, इसी प्रकार से कब पंक्तियों में लिखा गया तो प्रस्तुत पंक्तियाँ जैसे मान लेते हैं मातृभूमि से हैं या किसी से भिक्षु से हैं मान लेते हैं, तो निराला जी ने लिखा उसको, तो कहीं ना कहीं पे ऐसे आप बता सकते हैं कि प्रस्तुत पंक्तियाँ या प्रस्तुत जो है काव्य पंक्तियाँ आप ऐसे कर सकते हैं। अगर काव्य आगे लगा देंगे पंक्तियों में, प्रस्तुत काव्य पंक्तियाँ हमारे पाठ्य पुस्तक में संकलित, अगर पुस्तक नहीं पता तो हमारे पाठ्यक्रम में संकलित जो है हमारे पाठ्यक्रम में संकलित सूर्यकांत त्रिपाठी जी के द्वारा, कि छायावाद के एक स्तंभों में से एक हैं, उनके द्वारा रचित एक रचना जिसका नाम है भिक्षुक, उससे उद्धृत है। ठीक, या इस प्रकार से लिख देंगे, या हमारे पाठ्यक्रम में संकलित भिक्षुक कविता से उद्धृत है जो कि जो है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के द्वारा रचित है। इस प्रकार से आप लिख करके बड़े ही आसानी से अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर आपकी बात हो गई संदर्भ की। संदर्भ मतलब होता है सीधा सीधा संदर्भ। संदर्भ मतलब क्या होता है कि आखिरकार किसके संबंध में बातें कही जा रही है, समझ में आ गई बात। यहाँ पर प्रसंग आता है। प्रसंग का अगर हम संधि विच्छेद करते हैं, किसी भी आप मान लेते हैं hindi sahitya के स्टूडेंट हैं, तो hindi sahitya पढ़ते समय आपको प्रसंग जब लिखना हो तो प्रसंग मतलब प्रसंग का अर्थ पहले पता कर लें आखिरकार प्रसंग होता क्या है। प्रसंग अर्थात वह जो किसके संग में आ रही हैं बातें। जैसे अगर बीच के भाग को दे देते हैं, जैसे hindi sahitya में जब भी आपको कविताओं की व्याख्या करने को देगा तो हो सकता है कोई पंक्तियां शुरुआती भाव में दी जाती हैं, तो उसके विस्तार से आखिरकार वह पंक्तियां किस परिप्रेक्ष्य में कही जा रही हैं, उसका भाव क्या है, उस भाव को कहीं ना कहीं पे आपको थोड़ा बहुत यहाँ पर प्रसंग में बताना होता है किस परिप्रेक्ष्य में पूरा का पूरा भूमिका जो कहते नहीं आप, जैसे एक पढ़ते हैं आप संविधान में पढ़ते होंगे, एक जो है प्रस्तावना होती है, ठीक उसी प्रकार से जब आप कोई रचना की व्याख्या करने बैठे या फिर कोई पंक्तियाँ दी हुई उस पंक्तियों की व्याख्या करने बैठे तो आप पंक्तियाँ जो है किस परिप्रेक्ष्य में बातें कही जा रही है, उस पंक्तियों में पूरी की पूरी पंक्तियों में एक लाइन का निचोड़ क्या बताया गया है, वो होता है आपका प्रसंग। मतलब उसके साथ साथ में क्या हो रहा है, मान लेते हैं नागमती के वियोग वर्ण से संबंधित है, तो आप बीच में अगर बताया जा रहा है कि हाँ तपैला गब जेठ साड़ी, तो निम्न पंक्तियों में जेठ के महीने के बारे में विस्तृत वर्णन करते हुए मलिक मोहम्मद जायसी जी कहते हैं, इस प्रकार से लिख के आप आराम से व्याख्या हेडिंग डाल के और लिख सकते हैं। तो प्रसंग का मतलब होता है किस परिप्रेक्ष्य में बातें कही जा रही हैं, मतलब क्या बातें कही जा रही हैं, इसकी भूमिका क्या है। थोड़ा सा भूमिका आपको एक, एक लाइन दो लाइन में बता देनी है, ज़्यादा प्रसंग में नहीं लिखना होता है। बाकी लिखना होता है मुख्य भाग में आपको व्याख्या में। अब व्याख्या में अगर आपको लिखना है तो व्याख्या आपको जैसे पंक्ति दी गई उसके हिसाब से आपको व्याख्या करनी पड़ेगी।
व्याख्या से संबंधित वीडियो जो है एक प्रकार से अपलोड होती रही हमारे चैनल पर भी। तो आप B.A से हैं या फिर किसी भी सब्जेक्ट मतलब B.A के हैं तो B.A की कविताओं की व्याख्या अधिकतर मैं किया हूँ सभी की, b.a 3rd year की या फिर b.a 2nd year की कुछ कविताओं की व्याख्या हो चुकी है, फर्स्ट ईयर की कुछ कविताओं की व्याख्या हमने करी है, लेकिन हाँ अभी फर्स्ट ईयर का साथ पूरा का पूरा नहीं हो पाया है, लेकिन जल्दी कंप्लीट करवाने का प्रयास करेंगे। तो व्याख्या आप वहाँ से लिख सकते हैं। व्याख्या में यही होता है कि हाँ जिस कवि के बारे में मतलब जिस कवि की पंक्तियाँ हों बार बार आप ये डिनोट करेंगे, शुरुआत में लिखेंगे कि हाँ मतलब कि कविवर या फिर जो भी हो, कुछ भी हो, गद्य हो पद्य हो, ये फलाने ने कहा, मतलब कि जो है मान लेते हैं मैथिली कवि और मैथिली शरण गुप्त जी कहते हैं, इस प्रकार से आप लिखने का प्रारंभ करेंगे यहाँ से व्याख्या में। तो व्याख्या ये होती है। सबसे जो कन्फ्यूज़न होता है बच्चों को वह होता है किस पर, विशेष पर और भाव साम्य पर। तो विशेष को पहले समझते हैं, उसके बाद में हम भाव साम्य को समझते हैं। लोग सोचते हैं भाव साम्य और विशेष एक ही बातें हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पे ये दो मुद्दे निकल के आते हैं hindi sahitya में, एक भाव साम्य और एक आपका विशेष। दोनों को समझते हैं थोड़ा सा। विशेष होता है कि आखिरकार जो पंक्तियां दी गई थी उन पंक्तियों में विशेष चीज़ें क्या है, आखिरकार उन पंक्तियों में विशेष चीज़ें आखिरकार कौन कौन सी हैं जिसको हमको यहाँ पर लिखना होगा। जैसे विशेष में आपका आता है तीन चार मुद्दे आते हैं। एक तो आपकी आती है भाषा कैसी रही है, दूसरी क्या आती है, दूसरी आपकी भाषा हो गई, और दूसरी आपकी होती है कि शब्द शक्ति क्या है इसमें। शब्द शक्ति का मतलब क्या होता है, शब्द शक्ति सीधे से मतलब आप समझ सकते हैं शब्द शक्ति का कि जैसे अभिधा, लक्षणा और व्यंजना, तीन प्रकार की जो होती है, अभिधा, लक्षणा और व्यंजना। क्या होती है व्यंजना, ये तीन प्रकार की जो है आपकी शब्द शक्ति होती है, जो शब्दों के जैसे कि जो अलंकार होते हैं, जिस प्रकार से अलंकार पूरे के पूरे वाक्य को सुंदरित करते हैं, अलंकरोतीति अलंकाराः, जिस प्रकार से अलंकार जो होते हैं पूरे के पूरे वाक्य को क्या करते हैं, सुंदरीकृत कर देते हैं। जिस प्रकार से स्त्रियों की शोभा बढ़ाने के लिए उनको गहने पहनाए जाते हैं, ठीक उसी प्रकार से जब हम शब्दों को चमत्कारिक दृष्टि से देखते हैं, शब्दों को एक प्रकार से हम अधिक मात्रा में अच्छे तरीके से बनाना चाहते हैं, तो उसमें हमको शब्द शक्ति का प्रयोग करना पड़ता है। और शब्द शक्ति होती है अभिधा, लक्षणा और व्यंजना, तीन प्रकार की होती है। किसी दिन विस्तार समझा दूंगा अभिधा क्या है, लक्षणा क्या है, व्यंजना क्या है। भाषा में आप बता सकते हैं, भाषा में कई भाषा होती है, जैसे ब्रज भाषा हो गई, आप कभी ब्रज भाषा में लिखी गई, हिंदी में बता रहा हूँ, ब्रज भाषा, अवधी भाषा हो गई, या इसी प्रकार से खड़ी बोली हो गई, या इसी प्रकार से खड़ी बोली के साथ साथ शुद्ध हिंदी, पारिष्कृत हिंदी है, या अवधी में भी आपका ठेठ अवधी में है, या फिर जो है पारिष्कृत अवधी में है, या जो है तत्सम शब्दावली का मिश्रित जो है, या फिर संस्कृत निष्ठ भाषा का प्रयोग किया गया है, किस प्रकार की भाषा उसको इसमें बता सकते हैं। इसी प्रकार से विशेष में और भी बातें आप लिख डिनोट कर सकते हैं।
विशेष में और क्या बता सकते हैं आप, भाषा होगी, शब्द शैली होगी, उसके बाद में शैली होती है आपकी। तो कोई कोई विद्वान भाषा और शैली को एक ही मानते हैं, लेकिन शैली कहीं ना कहीं पे क्या होती है, शैली मान लेते हैं, जैसे कि भाषा जो हो गई ब्रज भाषा हो गई, लेकिन अब शैली किसको हम कहते हैं, भाषा तो आप सभी लोग जानते हैं कि भाषा ये होती है, लेकिन शैली जब बात आती है शैली की, तो शैली मतलब होता है कि किस छंद में, मान लेते हैं दोहे में लिखा गया है या चौपाई में लिखा गया है या इसके बाद में बरवई में लिखा गया है या जो है छंद मुक्त रचना है या इसी प्रकार से क्या चीज़ें हैं। और चौथा मुद्दा आप इसमें क्या कर जोड़ सकते हैं, अलंकार। अलंकार जोड़ सकते हैं बड़े आसानी से। विशेष में क्या जोड़ सकते हैं, अलंकार। अगर काव्य है तो, अगर जो है आपका गद्य है तो आप शब्द शक्ति, शैली, शैली भी उसमें जोड़ सकते हैं, किस शैली में किस विधा की रचना है, आप ऐसे उसमें बता सकते हैं। अब यहाँ विशेष में देखें अलंकार एक जोड़ सकते हैं आप, अलंकार बताइए। और अगला बता सकते हैं क्या, रस। रसस्ते अतो असोहित रसाः अलंकरोति ते अलंकाराः। अलंकार वह होता है जैसे कि हमने बता ही दिया, वैसे रस जो होता है, रस का सीधा सा मतलब होता है जो दी गई काव्य पंक्तियाँ हैं उसको पढ़ने से आपके मन में जो आनंद की अनुभूति होती है उसी को रस कहते हैं। और रस कहीं ना कहीं पे hindi sahitya में नौ प्रकार के बताए गए हैं, कहीं कहीं पे ग्यारह मिलते हैं, लेकिन मुख्य रूप से अगर बात करें तो नौ ही होते हैं। तो वो रस होते तो कौन से रस है, मान लेते हैं कौन से रस इसका का प्रयोग किया गया, कौन से अलंकार मान लेते हैं अनुप्रास का प्रयोग किया गया तो आप लिखेंगे अनुप्रास व्यंजन वर्ण की आवृत्ति लगातार हो रही है। अगर ये आप लोग अगर इस वीडियो के माध्यम से एक बात मुझे बताइए कि क्या अलंकार रस ये सब आपको पढ़ा दिया जाए और छंद पढ़ा दिया जाए, रस अलंकार छंद ये सब आपको अगर चाहिए तो बता दीजिए, अगर इस पर ज़्यादा कमेंट आते हैं तो मैं वीडियो बना दूंगा। ओके चलिए, तो अनुप्रास एक अलंकार हो गया, रूपक हो गया, उपमा हो गया, और उसके बाद में उत्प्रेक्षा हो गई, तमाम प्रकार मानवीकरण हो गया, क्या क्या के बहुत सारे अलंकार है। इसी प्रकार से रस आप बता सकते हैं, भक्ति रस है, या मतलब कि तमाम सारे भक्ति रस बोल रहे हैं, हाँ भक्ति रस है, वीर रस है, कौन सा रस है, संयोग श्रृंगार, वियोग श्रृंगार, बहुत सारे रस है, तो उसमें रस बता सकते हैं क्या क्या कौन से रस है। उसके बाद में आप भाव साम्य में और चीज़ें बता सकते हैं। भाव साम्य में और क्या बताएंगे, तो आपका शैली हो गई, सब शक्ति हो गई, भाषा हो गई, अलंकार हो गया, रस हो गया। इसी प्रकार से आप इसमें क्या बता सकते हैं कि जो कुछ है जो है एक प्रकार से मुहावरे लोकोक्तियाँ क्या हैं, अगर मुहावरे की कोई प्रयोग किया गया तो मुहावरों को लिख दीजिएगा। वैसे गद्य में मुहावरे और लोकोक्तियाँ ज़्यादा फेमस हैं, तो लोकोक्तियाँ और मुहावरे गद्य के संदर्भ में आप लिख देंगे गद्य में। ओके, इसी प्रकार से अगर बात करें विशेष में, तो विशेष में और भी चीज़ें एक आती हैं। जैसे विशेष में अगर मैं बताना चाहूँ, शायद मुझे ध्यान नहीं रहा, एक आध मुद्दे और आते हैं विशेष में। हाँ, गुण आता है आपका, क्या आता है मेरे प्यारे दोस्तों, विशेष में आपका गुण आता है। गुण जैसे प्रसाद गुण हो गया, ओज गुण हो गया, ठीक, ये सारे गुण होते हैं। तो कहीं ना कहीं पे ये सारे के सारे मुद्दे लगभग एक दो तीन चार पाँच छः और सात, ये सारे के सारे सात ऐसे टॉपिक होते हैं जो कि आपके विशेष में आते हैं। समझ में आ गई बातें ना? अगर समझ में आ रही तो फटाफट से वीडियो को लाइक करके हमको बता सकते हैं आप। और अगला नेक्स्ट आपका आता है भाव साम्य। भाव का मतलब होता है भाव क्या है उस कविता का, साम्य मतलब किसके समान है। तो आखिरकार जो कविता मान लेते हैं आपकी कविता कोई दी गई है कि जो है मान लेते हैं कि जो है परहित को लेकर के दी गई है कि हाँ दूसरों का उपकार करने से जो है समृद्धि होती है, पुण्य मिलता है। तब यहाँ पर आप भाव साम्य में क्या लिखेंगे, चूँकि परहित करने से मतलब कि दूसरों का हित करने से हमको पुण्य मिलता है, ये बातें अगर बताई गई हैं तो इसके भाव साम्य ऐसे का आप क्या लिखेंगे? भाव साम्य आप लिखेंगे कि तुलसीदास जी की एक रचना लिख देंगे कि यहाँ जो है परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधिमाई। या इसी प्रकार से लिख देंगे आपकी अयम निजा परोबीत गणना लघु लघु सचेत साम, इस प्रकार से आप लिख देंगे तू वसुधैव कुटुंबकम, ये है पूरे की पूरी जो है एक प्रकार से, तो उसको आप लिख देंगे। या इसी प्रकार से मतलब भाव उसका किसके समान है, तो कोई कविता लिखी गई है तो उस कविता का किसी दूसरे कवि के द्वारा रचित कविता से किस प्रकार से मैच खाता है उसी को हम भाव साम्य कहते हैं। मतलब कोई कविता लिखी गई है और वह कविता या फिर वह पंक्तियाँ या फिर वह गद्य पंक्तियाँ कहीं ना कहीं पे किससे संबंध रखती हैं, किसी और कविता से अगर संबंध रखती हैं तो उस कविता से संबंध रखती हैं किसी अन्य कवि के द्वारा रचित कोई कविता है और उससे अगर संबंध रखती है तो उसी जो कविता द्वारा रचित मतलब कि किसी कवि के द्वारा रचित है उस कवि के द्वारा रचित जो कविताएं हैं उन कविताओं को हमको यहाँ पर लिख देना भाव साम्य और उनके लेखक के बारे में लिख देना बड़े ही आसानी से। अगर मान लेते हैं आज्ञा जी ने लिखा है कि देश प्रेम, मतलब कि आज्ञा जी ने लिखा है कि जो है देश प्रेम के बारे में कोई बातें लिखी उन्होंने, अगर देश प्रेम को लेकर के आप लिख सकते हैं बड़े आसानी से कि देश प्रेम महापुण्य क्षेत्र है, अमल असीम त्याग से बिलसित आत्मा के विकास से जिसमें मानवता या मनुष्यता होती है विकसित, आप इसमें लिख सकते हैं। या संस्कृत के बारे में अगर बढ़ चढ़ के कोई चीज़ बताई जा रही है संस्कृत निष्ठ के बारे में, संस्कृत के बारे में अपने, तो आप सीधे संस्कृत भाषा लिखेंगे कि भाषा सुमुख्या मधुरा दिव्या गीर्वाण भारती तस्या ही मधुरम काव्यम तस्मादपि सुधा सुभाषितम। मान लेते हैं आपको भावसाम्य पंक्तियाँ तो याद है, लेकिन पंक्तियों के आपके जो उसके रचनाकार हैं उनके रचनाकार के नाम नहीं पता है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं। अगर रचनाकार के नाम नहीं पता है तो आप सीधे सीधे पंक्तियों को लिख दीजिएगा, भावसाम्य आपको नंबर बढ़िया मिल जाएगा। तो ये होते हैं आपके भावसाम्य। भावसाम्य समझ में आ गया, विशेष समझ में आ गया, व्याख्या क्या होती है इसको भी समझ में आ गया होगा आपको। व्याख्या मतलब जो पंक्तियाँ दी गई उसकी व्याख्या आपको करनी है, और प्रसंग आपको समझ में आ गया कि किस परिप्रेक्ष्य में बातें कही जा रही है, मतलब भूमिका एक प्रकार से, और जो आपका संदर्भ होता है, संदर्भ तो आप सभी लोगों को पता है कि कहाँ से लिया गया मुद्दा। ओके, तो इतने सारे मुद्दे होते हैं। फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।